दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में हम आपको सीएम हेल्पलाइन 181 में कॉल करके निवास प्रमाण पत्र बनाने की पूरी प्रोसेस बताऊंगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, निवास प्रमाण पत्र बनाना सीखते हैं।
नमस्कार, मध्य प्रदेश शासन की सीएम हेल्पलाइन सेवा में आपका स्वागत है। आपकी कॉल प्रशिक्षण एवं गुणवत्ता हेतु रिकॉर्ड की जा सकती है। माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन में आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के अंतर्गत।
नमस्कार, मैं सीएम हेल्पलाइन से सिमरन बात कर रही हूँ। बताइए किस प्रकार से मैं आपकी सहायता कर सकती हूँ?
मैं अनमोल त्रिपाठी मध्य प्रदेश के रीवा जिले से बोल रहा हूँ।
जी अनमोल त्रिपाठी जी, नाम बताने के लिए धन्यवाद। बताइए क्या समस्या है?
मुझे मेरा निवास प्रमाण पत्र बनवाना था।
जी, लाइन पे बने रहे। बेहतर सहायता के लिए आपकी कॉल सीएम जन सेवा में ट्रांसफर की जा रही है।
नमस्कार, सीएम से बात से बात कर रहा हूँ। बताइए किस सेवा के लिए आवेदन दर्ज करना है?
जी, मुझे मेरा निवास प्रमाण पत्र बनवाना था।
जी, आपका नाम जान सकते हो जानकारी से पूर्व?
अनमोल त्रिपाठी, मध्य प्रदेश, रीवा।
जिला बताइएगा।
रीवा।
रीवा। मोबाइल नंबर लिंक है आधार कार्ड से?
जी।
मोबाइल नंबर बताइए जो लिंक है।
9753।
व्हाट्सएप नंबर बताइएगा और व्हाट्सएप।
वही है।
जी। एसएमएस के माध्यम से एक लिंक भेजी गई है, दिए हुए लिंक पे क्लिक करना है। बारह अंकों का आधार नंबर डालिएगा लिंक में, ओटीपी आएगी, ओटीपी दर्ज करना है। आधार की जानकारी सत्यापित करने के बाद हमारी ओर से आपको कॉल बैक किया जाएगा। सीएम जन सेवा में संपर्क करने के लिए धन्यवाद आपका।
तो दोस्तों 181 में कॉल करने के बाद जैसे ही कॉल डिस्कनेक्ट होगी उसके थोड़ी ही देर में कुछ इस तरह का हमें टेक्स्ट मैसेज प्राप्त होगा, जिसमें लिखा हुआ होगा सीएम जनसेवा, कृपया दी गई लिंक पर क्लिक करके आधार की जानकारी सत्यापित करें। इसके नीचे दी गई लिंक पर हमें क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर हमें उस व्यक्ति का आधार नंबर डालना है जिसका कि हम निवास प्रमाण पत्र बनवाना चाहते हैं। आधार नंबर डाल देने के बाद नीचे गेट ओटीपी टू वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। ओटीपी डाल देने के बाद नीचे वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के थोड़ी देर बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। लिखा हुआ है धन्यवाद, आपके आधार की जानकारी सत्यापित हो गई है। सेवा संबंधित जानकारी के लिए सीएम जनसेवा प्रतिनिधि द्वारा शीघ्र ही आपसे संपर्क किया जाएगा। तो दोस्तों कुछ देर बाद आपके पास सीएम हेल्पलाइन से फोन आएगा और आपसे आपका नाम, निवास स्थान, तहसील, जन्म दिनांक इत्यादि पूछा जाएगा, जिसे आपको सही सही बताना है। और इसके बाद फोन डिस्कनेक्ट हो जाएगा और आपको कुछ इस तरह का एक टेक्स्ट मैसेज प्राप्त होगा। लिखा हुआ है आपका पंजीयन दर्ज हो चुका है, दी गई लिंक पर क्लिक करके जानकारी सत्यापित करें। तो इसके नीचे दी गई लिंक पर क्लिक कर लेंगे।
लिंक पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर हमें अपना नाम, अपने पिताजी का नाम, जन्म दिनांक इत्यादि डिटेल्स अच्छे से चेक कर लेना है। और अब पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो दोस्तों यदि हमारी डिटेल्स सही है तो हमें यस के बॉक्स पर टिक करके नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। और यदि ऊपर हमारा नाम या जन्म दिनांक इत्यादि गलत है तो नो के सामने वाले बॉक्स पर टिक करके नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, नो के सामने वाले बॉक्स पर टिक करके सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के कुछ देर बाद सीएम हेल्पलाइन से फोन आएगा और दोबारा आपसे डिटेल्स पूछी जाएगी। मेरी डिटेल सही है तो मैं यस के सामने वाले बॉक्स पर टिक करके नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूं। तो दोस्तों सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही हमें रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और कुछ ही देर बाद हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमारा निवास प्रमाण पत्र आ जाएगा। दोस्तों ये निवास प्रमाण पत्र पूरी तरह से मान्य है। और भी इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।